नमस्कार दोस्तों। दोस्तों काफ़ी बार होता है कि आपका जो ब्लूटूथ एम्पलीफायर में ये Bluetooth kit लगा होता है और आपका कहीं गलती से वायर टूट जाता है और फिर अब आप उसे जोड़ते हैं। अगर जोड़ने में आपका वायर उल्टा जुड़ गया, जैसे यहाँ पे देखिए आपका जो सप्लाई देने का जगह होता है, यहाँ ग्राउंड लिखा होता है और पाँच वोल्ट लिखा होता है। मान लीजिए आपने वायर जो यहाँ से जो प्लेट में जाता है उसको आपने जोड़ा और वो उल्टा जुड़ गया, तो ऐसी दशा में आपका जो कार्ड है वो तुरंत ख़राब हो जाता है। क्योंकि इसके जो पार्ट होते हैं बहुत ही नाजुक होते हैं, जैसे ही गलत सप्लाई पड़ती है वैसे ही कार्ड आपका ख़राब हो जाता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप इसमें क्या ट्रिक लगा दें कि आप चाहे तार उल्टा जोड़िए या सीधा जोड़िए, आप किसी भी तरह से जोड़िए, आपका कार्ड ख़राब नहीं होगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट और बताते हैं कि कैसे आप इसमें क्या करेंगे कि आपका उल्टा या सीधा किसी भी तरह से वायर जोड़ते हैं तो आपका कार्ड ख़राब नहीं होगा। तो आइए बताते हैं कैसे आप इसमें क्या करेंगे। तो देखिए आपका किसी भी तरह का किट हो सकता है, चाहे आपका Bluetooth kit हो, चाहे कोई भी किट जो आपका पाँच वोल्ट या दस वोल्ट जो भी चलता है, लेकिन जो ब्लूटूथ कार्ड आते हैं वो आपके सभी कार्ड लगभग पाँच वोल्ट से ही ऑपरेट होते हैं। तो इस पर देखिए बना होता है, यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ एक माइनस का सिंबल बना होता है और एक इधर माइनस का और इधर प्लस का, यानी यहाँ आपको ग्राउंड देना है और यहाँ प्लस सप्लाई देना है। तो आपको क्या करना है, देखिए आपके पास तमाम इस तरह से डीओबी जो होते हैं वो ख़राब होते हैं और इसको हम फेंक देते हैं, लेकिन इसे फेंकना नहीं है। इसका जो देखिए यहाँ पे लगा होता है एसएमडी डायोड, जब ये डीओबी आपका ख़राब होता है तो इसमें से लगभग कोई एलईडी ही शॉर्ट करती है, लेकिन बाकी जो पार्ट बचे रहते हैं वो सही रहता है। तो उसमें से आपको देख लेना है कि आपका जो एसएमडी डायोड है ये कहीं जला तो नहीं, फटा तो नहीं है। अगर नहीं फटा है, सही है, तो आप इसको यहाँ से निकाल लीजिए। निकालने के लिए आप ब्लोअर से भी निकाल सकते हैं, या नहीं ब्लोअर है तो आप कैंची से इसको ऐसे काटेंगे और कैंची से काट के इसे निकाल सकते हैं। तो आइए हम फटाफट इसको निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड हमने यहाँ इसे देखिए इस तरह से काट के और इसका जो एसएमडी डायोड है ये इसको हमने निकाल लिया है। तो ये जो डायोड होता है एसएमडी डायोड, ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, यानी आप एक साइड से यहाँ एसी देते हैं 220 वोल्ट और यहाँ से ये आपको 220 वोल्ट डीसी करंट देता है। तो लेकिन अब हमें इसका यूज दूसरा लेना है। तो सबसे पहले मैं इसके बारे में आपको बता दूं, इसमें देखिए एक साइड में आपको यहाँ कट का निशान मिलेगा, तो जिधर कट वाला आपका निशान है उधर से ये डीसी आउट करता है। तो यहाँ इधर देखिए इस साइड वाला जो मतलब ऐसे जो हम रखे हुए हैं, तो इधर कट का निशान है इस साइड में, तो यहाँ ये वाला माइनस है और इधर वाला जो है वो प्लस है। आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ आपको प्लस माइनस का सिंबल भी देखने को मिल जाएगा। तो इधर आपका हो गया डीसी आउट होता है और यहाँ से हमको 220 वोल्ट एसी या जो भी आपका एसी है वो यहाँ से एसी दिया जाता है। तो अभी आपको इसको कैसे फिट करना है आइए हम बताते हैं। तो आपको देखिए एक चीज़ ध्यान दे देना है कि इसका जो प्लस है इस साइड है और माइनस उस साइड है। अब कार्ड में आप देखेंगे तो यहाँ कार्ड में देखिए माइनस हमारा जो है इस साइड है और प्लस वाला इस साइड में है। तो आपको जो डायोड का प्लस है प्लस पे और जो माइनस है उसको माइनस पे, तो ऐसे लगाएंगे तो हमारा ये प्लस माइनस उल्टा हो जाएगा, इसलिए डायोड को हम इस तरह से पलट देते हैं। और पलट देने के बाद अब हमारा जो माइनस माइनस पे चला गया और प्लस वाला प्लस पे चला गया। तो इसको हमें यहाँ ऐसे लगा के कुछ इस तरह से अच्छी तरह से सोल्ड कर देना है। अब दोस्तों हमने यहाँ सोल्ड कर दिया। आपको ठीक इसी तरह से डायोड का माइनस और प्लस ध्यान में रखते हुए उस ब्लूटूथ कार्ड के प्लस और माइनस पे उसको जोड़ देना है। अब इसके बाद हम देखिए यहाँ पे, चूँकि यहाँ से आप दो तार निकालेंगे और आपका चाहे अठहत्तर जीरो पाँच लगा है, चाहे आप जिस तरह से इसको सप्लाई देते हैं उस तरह से इसे सप्लाई देने के लिए दो वायर आपको जोड़ना ही पड़ता है। तो यहाँ पे मैं दोनों पॉइंट पे इस तरह से एक एक वायर जोड़ लेता हूँ। अब आप इसको ध्यान नहीं देना है कौन सा प्लस है और कौन सा माइनस है, आप जिधर से चाहे उधर से इसको ऐसे जोड़ सकते हैं। तो ये हमने वायर को जोड़ दिया है। अब हम इसे सप्लाई देंगे। तो आइए हमारे पास ये पाँच वोल्ट सप्लाई देते हैं। यहाँ आपको सबसे पहले मैं पाँच वोल्ट करंट आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। दोस्तों मल्टीमीटर को लेते हैं और चेक करके देख लेते हैं कितना वोल्ट आ रहा है। तो मल्टीमीटर को बीस वोल्ट में मैंने रख दिया है और यहाँ प्लस को प्लस और माइनस को माइनस पे हम यहाँ टच करेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने इसे लगाया तो यहाँ पाँच वोल्ट एक्यूरेट करंट हमको यहाँ पे मिल रहा है। तो अब मल्टीमीटर हटा देते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं इस पे सप्लाई देता हूँ। यहाँ मैं पीले वाले पे पहले प्लस लगाता हूँ और ब्लैक वाले पे माइनस लगाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा कार्ड है वो ऑन हो चुका है। आप देख सकते हैं कार्ड हमारा ऑन हो चुका है। अब इसमें जो मैंने कि ये उल्टा या सीधा किसी भी तरह से लगाया जाए हमारा चलेगा। तो अब जो लाल वाला है उसको हम लगाएंगे यहाँ काले वाले वायर में, ठीक है। देखिए यहाँ हम काले वाले वायर में लगाएंगे और जो काला वाला वायर है इसको हम लगाएंगे यहाँ पीला वाला वायर में। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ कार्ड हमारा फिर से ऑन हो चुका है। तो इस तरह से आप एक छोटा सा यहाँ एस एम डी डायोड लगा के और इसको सेव कर सकते हैं। उसके बाद आपकी सप्लाई चाहे उल्टा जुड़े या सीधा जुड़े, आपका ये ब्लूटूथ कार्ड ख़राब नहीं होगा। दोस्तों मल्टीमीटर को और दोस्तों इस डायोड को ढूंढना बहुत ही पॉसिबल है, क्योंकि ये जो डीओबी है ये लगभग लगभग सभी के घरों में दो चार तो फेंके हुए पड़े ही रहते हैं। अगर आपकी शॉप है तो शॉप पे भी आपके ये बहुत ही फेंका हुआ पड़ा होगा, आप इसको फ्री में इस तरह का जुगाड़ कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।